नमस्कार दोस्तों, welcome to market क्या लगता है। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे NIFTY और BANKNIFTY का ईओडी सेटअप क्या है और साथ में डिस्कस करेंगे इंट्राडे में कौन से लेवल के ऊपर Bullish और किस लेवल के नीचे Bearish देखना चाहिए। और आज हम आ, कुछ अलग चार्ट analysis करने वाले हैं जो कि एवरी यानी मैनुअल स्कैन करेंगे, आ, ऑटो स्कैन से आ, आज नहीं करेंगे। सो उसमें हम देखेंगे कि यहाँ की कौन सा चार्ट जो अट्रैक्टिव है और इसमें एक अलग ऑप्शन स्ट्रेटजी आप कैसे बना सकते हो, जो कि सिंथेटिक अगर स्ट्रेटजी अगर बनाना है तो वो कैसे आप कर सकते हो, ये सब पे थोड़ा हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। आज NIFTY 213 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया और BANKNIFTY ऑलमोस्ट 557 पॉइंट पॉजिटिव क्लोज दिया। सो कल के जो कंटिन्यूस रैली है यानी अपसाइड का वो कंटिन्यूअस है और क्या ये सस्टेन करेगा? Because अगर आप, अगर हम देखें इंट्राडे के चार्ट पे, अगर हम NIFTY का, आपको याद होगा कि जब एक दिन प्राइस फॉल हुआ था और एक बड़ा फॉल हुआ था जो कि 21,100 के करीब जाके रुका था और वहां पे हमने ये एक लाइन ड्रॉ किया था कि ये एक सपोर्ट है, पॉसिबल ये सपोर्ट अगर बुल मेंटेन करके रख दिया, उसके नीचे नहीं जाने दिया, तो यहां से एक बाउंस पॉसिबिलिटी है, because ये मेजर एक सपोर्ट एरिया है और एग्जैक्ट इसी एरिया से प्राइस मूव लिया और जहां से फॉल हुआ था एग्जैक्ट वहीं पे आज आके ऑलमोस्ट उधर ही आपका क्लोजिंग दिया है। सो, आप बोल सकते हो कि ये यस मार्केट में अभी भी ये स्ट्रेंथ जरूर है और स्ट्रेंथ है तो क्या ये कंटिन्यू करेगा? आ, ये तो आपका चार्ट सेटअप के हिसाब से समझ में आता है कि हाँ कि अभी भी स्ट्रेंथ है। आ, कल के लिए अगर हम NIFTY के इंट्राडे की लेवल की बात करें तो 21,720 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक मूव फिर से 829 तक दिख सकता है और 21,520 के नीचे अगर सस्टेन होता है तो एक आ, फॉल आपको दिख सकता है। लेकिन ओवरऑल अभी भी चार्ट सेटअप जो है यानी इंट्राडे में चार्ट सेटअप स्ट्रक्चर अभी भी Bullish है। BANKNIFTY की बात करें तो BANKNIFTY इंट्राडे में अब भी यस Bullish है और ये जो मेजर रेजिस्टेंस है उसको ब्रेकआउट दिया है, उसके ऊपर भी, भी, भी क्लोज दिया है, तो सेटअप Bullish हो गया है। और 48,450 के ऊपर अगर सस्टेन होता है तो पॉसिबल एक अपसाइड मूव आपको 48,669 तक मिल सकता है और 47,950 के नीचे अगर सस्टेन होता है यानी इस लेवल के नीचे तो एक फॉल आपको दिख सकता है, because फिर से ये एक रेंज में आपको दिखे। अब अगर ईओडी की NIFTY की बात करें तो आज कंटिन्यूशन फॉलो थ्रू भी आपको मिल गया, यहाँ पे डबल टॉप बाई मिला है। सो ये रैली में भी कंटिन्यू हो सकता है, कहां तक जाएगा अगर थोड़ा बॉक्स साइज आप इंक्रीज करो 0.25% या एक लोअर टाइम फ्रेम और आप करोगे तो वहां पे आपको टारगेट, जैसे आपको 0.25% पे भी जनरली हम लोग 0.10 पे ही देखते हैं, लेकिन 0.25% की बात करें तो यहां पे ये एक एंकर कॉलम दिख रहा है, उसके बाद एक फॉलो थ्रू भी मिला है, तो ये जरूर इस कॉलम से काउंट एस्टैब्लिश यानी एक्टिवेट हो गया है। तो ये एक अपसाइड अगर हम बात करें ये 24,200, तो ये पॉसिबल है, इसमें बिल्कुल आ, हम नहीं बोल सकते कि ये नहीं है पॉसिबल, because इसका जो पैटर्न फेलियर जो लेवल है, अब ये काउंट कहाँ पे इनवैलिडेट होगा अगर 18,800 के नीचे जाएगा तो। अब आप बात करें कि, कि 21,000 के करीब में आप बात कर रहे हो 24,000 का और वहां पे पैटर्न फेलियर लेवल, तो इसलिए ये ट्रेडेबल नहीं है। लेकिन हाँ, आपको एक ट्रेंड जरूर आपको समझ में आता है कि ओवरऑल अभी Bullish चार्ट है, और अगर Bullish चार्ट है तो क्या हमको लोअर टाइम फ्रेम यानी 0.10 चार्ट पे एवरी डबल टॉप बाई, जैसे अगर 0.25%, 0.10 का चार्ट अगर आप ओपन करो सो हर एक डबल टॉप बाई आपके लिए अपॉर्चुनिटी रहेगा। यहां पे डबल टॉप बाई आया, आप एंटर किए, stop loss, double bottom sell, again double top buy आया। सो अगर आपने डबल टॉप बाई पे 21,460 पे आपने एंटर किया है तो आपका जो पैटर्न फेलियर यानी 21,100 का आपका ईओडी के हिसाब से है, तो 140 के नीचे अगर जाता है तो ये फेल यानी आपका स्टॉप आउट हो जाओगे। सो इस तरह से एवरी अपॉर्चुनिटी, Bullish अपॉर्चुनिटी आपके लिए एक आ, आप बोल सकते हो कि आ, आ, फ्रेश एंट्री, यानी अगर आपने एंटर नहीं किया है तो वो एक अपॉर्चुनिटी रहेगा। BANKNIFTY की बात करें तो BANKNIFTY आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, because ये Bullish एबीसी फॉर्मेशन भी हुआ है 0.15% पे, और काउंट अगर हम लगाएंगे तो आप बोलोगे 53,000 का काउंट है, यानी यहां से भी आप बोल सकते हो कि ऑलमोस्ट 5,000 पॉइंट BANKNIFTY दिख रहा है। तो ये एक बुलिशनेस का ही साइन है। सो एवरी आपको और पैटर्न जो फेलियर लेवल है यानी risk reward double bottom sell यानी 47,400 का है। सो रिस्क रिवार्ड तो अमेजिंग है ईओडी चार्ट पे। सो एवरी अपॉर्चुनिटी यानी Bullish अपॉर्चुनिटी आप कैप्चर कर सकते हो। हाँ, ये जरूर है, अब आपको रिस्क आ, आ, कितना है, कैसे आपको मैनेज करना है, ये सब पोजीशन साइजिंग पे आप कर सकते हो, लेकिन ओवरऑल चार्ट सेटअप Bullish है। अब ये आज आ, जो हम TOI चार्ट है यानी रेनको पे, सो 21,600 का अगर आप देखो तो मॉर्निंग में 9:30 में ये इंडिकेट किया कि Bullish होगा। उसके बाद Bullish से हटने का यानी अप्रॉक्स 12:20 के करीब में इंडिकेट किया कि अब आप Bullish से थोड़ा सा साइड हो जाओ, जो कि एक शार्प करेक्शन आया था, आपको याद होगा ऑलमोस्ट 80 पॉइंट का जो NIFTY में, तो उसके बाद यानी ये एक मूव आया जो कि डाउन साइड आपको दिखा। फिर से जो फ्रेश जो सिग्नल आया ऑलमोस्ट दो बज के बीस मिनट पे, और वो ट्रेड कंटिन्यू रहा। तो ओवरऑल तीन आपको अपॉर्चुनिटी मिला और आप अगर NIFTY का चार्ट अगर आप ओपन करो तो आपको समझ आएगा। अगर 15 मिनट का ये चार्ट, सो ये जो कंटिन्यूअस ये आपको अपसाइड, उसके बाद ये जो हुआ यहाँ पे TOI इंडिकेशन दिया था कि अब आप हट जाओ, जो कि ये 12 10 12 20, यानी यहीं से जब आप Bullish हुए थे उसके बाद यहाँ फिर से इसने ये 2 बजे के करीब में, यानी इस कैंडल के करीब में आपको इंडिकेशन दिया कि अब यहां से बुलिशनेस है और कंटिन्यूअस एक अपसाइड मूव दिया। सो थ्रू TOI चार्ट आप कब अगर as a short term trader, intraday trader या कॉल पुट आप बाई करने वाले, तो हम क्या करेंगे, यहां पे कॉल हम एंटर करेंगे, कॉल में बाई करेंगे। उसके बाद जैसे ये आ, मिडिल बैंड को इसने यानी ब्रेक किया तो हम कॉल एग्जिट हो जाएंगे, पुट फिर से इधर बाई करेंगे, इधर एग्जिट हो जाएंगे, कॉल 2 बजे फिर बाई करेंगे और वो कंटिन्यू रहेगा। तो इस तरह से टोटल 3 ट्रेड हुआ, यानी अगर हम कॉल और पुट दोनों करते हैं वैसे ही हम शॉर्ट और इसका हम कर सकते हैं। लेकिन ओवरऑल आपको ये ट्रेंड जरूर आइडेंटिफाई कर देता है कि क्या Bullish में रहना चाहिए कि Bearish में। तो करंट अगर सिनारियो की बात करें तो अभी भी बुलिशनेस जरूर है। अगर ये कल नाइन यानी ट्वेंटी में नाइन ट्वेंटी में अगर प्राइस अपर बैंड को ब्रेक करता है एटीएम प्राइस को, तो ये एक पॉसिबिलिटी फिर से ये ट्रेंडिंग मूव हो सकता है, because last 2 दिन से भी ट्रेंडिंग मूव है। अब ओआई के हिसाब से क्या इंडिकेट कर रहा है, तो सबसे पहले हम ओआई का चार्ट देखते हैं। तो आप देखो 21,500 का पुट ओआई अब इंक्रीज हो गया। सो मैक्सिमम 21,500 जो दिख रहा है एक सपोर्ट दिख रहा है, मेजर सिग्निफिकेंट सपोर्ट। और 22,000 ये काफी दिन से आ रहा है, आपको याद होगा last I think last to last week ही हमने एक डिस्कस किया था कि 22,000 एक रेजिस्टेंस है और अब ये उसके नजदीक आ गया है 22,000 का अभी भी। तो 22,000 के ऊपर अभी आ, ये तो नहीं दिख रहा है। और आ, ये थर्सडे का, सॉरी ये कितने 28 दिसंबर का है। सो 21,500 और 22,000 अभी भी रेंज बड़ा है ओआई के हिसाब से, because कल I think कल ही एक्सपायरी है और अभी भी 500, तो क्या एक्सपायरी में ये और ऊपर जाने का चांसेस है? अब कल ये चेंज होगा और कल दोपहर में समझ में आएगा कि क्या किस रेंज में है। लेकिन ओवरऑल अभी भी दिखा रहा है कि 21,000 और 500 और 22,000, ये 500 का रेंज में अभी भी दिखा रहा है। तो कॉल और पुट में नजदीक का रेंज नहीं हुआ है। अब अगर ऑल एसेट क्लास क्या इंडिकेट कर, ये डेली हम देख रहे हैं, क्यों? Because आप देखिए other asset class USD INR under perform कर रहा है, कंपोजिट यानी बॉन्ड आपका अंडर परफॉर्म कर रहा है, गोल्ड भी ऑलमोस्ट अंडर परफॉर्म करना शुरू कर दिया। तो क्या जब अगर ये सभी अंडर परफॉर्म कर रहे हैं तो सिंपल इक्विटी के लिए ये गुड साइन है। अगर इक्विटी के लिए गुड साइन है तो आपको क्या करना चाहिए? क्या यूएसडी आईएनआर की तरफ फोकस करना चाहिए या गोल्ड की तरफ? नहीं, बिल्कुल नहीं, आपको इक्विटी की तरफ फोकस करना चाहिए। और इक्विटी में भी आपको देखना चाहिए कि कौन सा आउट परफॉर्म कर रहा है सेक्टर और उस सेक्टर का कौन सा स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहा है। तो ये सब आप RZONE में आप जाके देख सकते हो कि सेक्टर कौन सा आउट परफॉर्म कर रहा है, उस सेक्टर का स्टॉक कैसे अल्टीमेट मैट्रिक्स के through multi time frame ultimate matrix अगर आप रन करोगे तो इमीडिएट आपको समझ में आएगा कि कौन सा सेक्टर आउट परफॉर्म या जैसे कल हमने डिस्कस किया था health care industry, health care जो सेक्टर है बजिंग सेक्टर में है, और उसमें अल्केम हमने डिस्कस किया था कि अल्केम में आज Alkem almost two, two and two point five percent up था। तो ये सब जो स्टॉक है कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है ये हमने मल्टीपल वीडियो में डिस्कस किया है, लेकिन आज हम उस पर नहीं जाते। आप वैसे आप मेथड समझो कि आपको समझ में आया कि इक्विटी में हमको आ, आ, इन्वेस्ट करना है, और अगर इक्विटी में करना है तो किस सेक्टर में, because ये तो समंदर है। तो अगर इक्विटी में इन्वेस्ट करना है तो मुझे देखना है कि किस सेक्टर, कौन सा सेक्टर आउट परफॉर्म कर रहा है। सेक्टर अगर हमको आइडेंटिफाई हो गया, सर लेट से सीपीएसई आपका आउट परफॉर्म कर रहा है या मेटल और मीडिया आउट परफॉर्म कर रहा है, तो हमको क्या करना है, सीपीएसई मेटल मीडिया के स्टॉक पकड़ना है और उसमें देखना है सीपीएसई का कौन सा स्टॉक आउट परफॉर्म कर रहा है। तो अल्टीमेट मैट्रिक्स अगर रन करेंगे तो मुझे समझ में आ गया। उसके बाद आपको स्टॉक जब सेलेक्ट हो गया तब देखना है कि क्या कोई पैटर्न जो कि अफोर्डेबल रिस्क के साथ है, अगर अफोर्डेबल रिस्क के साथ है तो आप उसके साथ जा सकते हो। तो ये एक मेथड हो गया। अब हम आ, डिस्कस करते हैं, यानी थोड़ा अलग हट के आज NIFTY 50 का हर एक चार्ट देखेंगे, एक एक चार्ट। तो हम क्या कर रहे हैं, यहां पे एक चार्ट ओपन कर रहे हैं 0.25% और NIFTY 50 इंडेक्स यहां हमने सेलेक्ट किया, एक एक टिक करेंगे। जैसे एशियन पेंट सबसे पहले, अगर हम सॉरी अपोलो हॉस्पिटल, अब ये अपोलो हॉस्पिटल में आप चार्ट देखिए और यहां पे आप 45 डिग्री ट्रेंड लाइन आप प्लॉट कर लो। 45 डिग्री ट्रेंड लाइन प्लॉट किए तो ये एक आपको दिख रहा है कि क्वाड्रपल बाई, ये एक बेयर ट्रैप भी है, 100% पोल भी है, क्वाड्रपल बाई भी है, 45 डिग्री ट्रेंड लाइन भी है। अब ये स्टॉक की अगर हम बात करें, कल इसने ब्रेकआउट दिया था, इसके ऊपर आया अपोलो हॉस्पिटल का, तो इसमें अगर मुझे रिस्क अगर बड़ा है तो हम क्या कर सकते हैं, फ्यूचर में अगर मुझे ट्रेड करना है तो इसका ब्रेकआउट जो लेवल था 5565 के ऊपर था, तो 5565 के ऊपर अगर गया और मुझे अगर फ्यूचर में ट्रेड करना है तो हम फ्यूचर बाई करके और 5560 या जो भी एटीएम जो पुट होगा उसको हम बाई कर देंगे। तो, तो उस कंडीशन में क्या होगा कि हम फ्यूचर बाई कर रहे हैं और पुट भी बाई कर रहे हैं साथ में। सो पुट बाई करने का रीजन क्या है, दो एक रीजन, एक तो आपका रिस्क थोड़ा मिनिमाइज हो जाता है कि अगर किसी कारणवश अपोलो हॉस्पिटल या ये स्टॉक अगर नीचे अगर जाता है तो क्या होगा, आपका रिस्क मिनिमाइज रहेगा because put आपने बाई किया है तो वहां से आपको हेज रहेगा। दूसरा, अगर फ्यूचर ओनली बाई करते हो तो आपके आपको जो मार्जिन जो है पे करना होगा वो ज्यादा पे करना होगा, और जब अगर आप पुट बाई कर लेते हो तो सिंथेटिक जो हो जाता है उसमें आपका मार्जिन कम हो जाता है। तो अप्रॉक्स आपको सब पकड़ के चलो कि फिफ्टी थाउजेंड के करीब में आपका मार्जिन अगर ये हो गया, तो अब जो रिटर्न जो होगा Investment आपका कितना फिफ्टी थाउजेंड, तो फिफ्टी थाउजेंड पे आपका रिटर्न आपको कैलकुलेट करना होगा, करेक्ट। सो इस तरह से आप पोजीशन आप ये कर सकते हो। अब आ, जैसे अपोलो पे एशियन पेंट, एशियन पेंट में अभी नहीं है because risk reward favourable नहीं है। आ, यहाँ पे अभी एक्सिस बैंक, तो हम क्या करेंगे एक एक। अब बजाज ऑटो, बजाज ऑटो जब ये ब्रेकआउट दिया था उस समय आपको याद होगा हमने इंडिकेट किया था कि बजाज ऑटो एक Bullish और Bullish ब्रेकआउट ऑटो में आया था, उसके बाद कंटिन्यूअस फॉलो थ्रू ये चल रहा है, अभी भी कंटिन्यूअस फॉलो थ्रू है। अब नेक्स्ट फॉलो थ्रू फिर से इंटरेस्टिंग होगा। तो ये अगर आपको सिंथेटिक अगर इधर आप बनाए तो कंटिन्यूअस आपका यानी दिसंबर में ये ऊपर में रहा, तो आप पुट अगर जीरो भी हो गया तो कॉल आपको फ्यूचर में मिल गया, या अगर आपको मान लो फ्यूचर ट्रेड नहीं करना है तो आप स्प्रेड कर सकते हो कि एक कॉल यानी एक कॉल बाई और दूसरा कॉल सेल, तो उसमें आपका पोजीशन भी आपको समझ में आए, यानी स्प्रेड जो में आपका रिस्क भी कम रहेगा, मार्जिन भी कम रहेगा। सो इस तरह से मल्टीपल वे से आप ट्रेड कर सकते हो। जैसे सिंथेटिक बोला वैसे स्प्रेड भी एक सॉर्ट ऑफ टाइप वही रहता है ये। आ, उसके बाद अगर हम आते हैं बजाज फिनसर्व अभी नहीं है, उसके बाद भारती एयरटेल में ब्रेकआउट हुआ है, लेकिन जनरली भारती में ब्रेकआउट से बेटर आता है कि जब आप रिट्रेसमेंट पे उस पे बाई कीजिए, यानी कॉलम रिवर्सल या सपोर्ट पे बाई कीजिए, because Bharti generally breakout fail होता है। ब्रेकआउट ट्रेड इसमें अगर आप लेते हो तो रिस्क रिवार्ड उतना फेवरेबल नहीं रहता है इंस्टेड ऑफ सपोर्ट पे अगर आप बाई करते हो तो। सो, हर एक स्टॉक का चाल अलग अलग होता है। जैसे ब्रिटानिया, ब्रिटानिया में ब्रेकआउट हुआ था, अभी यहाँ सिप्ला में ये ब्रेकआउट हुआ है, तो यहाँ पर रिस्क रिवार्ड भी अफोर्डेबल है। अगर ये ट्रेड कंटिन्यू रहता है तो 1220 की स्टॉप लॉस के साथ ही इसमें फेवरेबल है, और 1220 का यानी यहाँ पे अगर अब अब अगर ये करंट मंथ का खत्म होता है तो अगले मंथ का आपको आ, कोई भी सिंथेटिक अगर बनाना है, और जनरली सिंथेटिक में आपको ज्यादा दिन तक आप मत रहो, यानी इनिशियल इसमें ही बनाओ, 10-15 दिन के बाद आप छोड़ दो और फिर दूसरा, ऐसा भी आप कर सकते हो। सो मल्टीपल वे, इसमें हम लोग हम एक डिटेल में वीडियो बनाएंगे कि कैसे आपको आ, करना है ट्रेड सिंथेटिक का। यहाँ पे डॉक्टर रेड्डी का ये था जो कि इंटरेस्टिंग है, 45 ग्रासिम इंटरेस्टिंग कैंडिडेट है। अब यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है, Bullish एबीसी है, बेयर ट्रैप भी है, उसके बाद अगर नेक्स्ट फॉलो थ्रू आता है तो ये एक कैंडिडेट जो कि स्ट्रांग हो जाएगा, तो इस पे आपको नजर रखना चाहिए ग्रासिम पे। अब ग्रासिम पे फॉलो थ्रू पे वैसे ही आपको एक एक स्टॉक, अब NIFTY 50 का अगर हम देखते हैं, हीरो मोटो ऑलरेडी ब्रेकआउट, अब ये जो हिंडाल्को कंटिन्यूशन ब्रेकआउट है, आपको कंटिन्यूशन ब्रेकआउट पे भी आपको ट्रेड कैसे लेना है, ये इंडसइंड कंटिन्यूशन ब्रेकआउट, इंफोसिस ने ये ब्रेकआउट दे रहा है। अब ब्रेकआउट अगर सस्टेन होता है तो ये फिर से एक आ, अच्छा खासा आईटी ऐसे भी आउट परफॉर्म। अब आईटीसी ये एक इंटरेस्टिंग कैंडिडेट दिख रहा है, ये आपका 2023 से लेकर अभी तक का, यानी 2023 ये कब है, ऑलमोस्ट जुलाई, जून जुलाई जुलाई 23 से लेकर अभी तक प्राइस क्या हुआ है, Bearish 45 डिग्री ट्रेंड लाइन के नीचे में ट्रेड हो रहा है और इसके बाद यहीं पे ये सस्टेन हो रहा है। बेयर ट्रैप भी है, एबीसी भी है, 45 डिग्री ट्रेंड लाइन भी है। अगर ये 60 के ऊपर अगर निकलता है, यानी 460 के ऊपर, तो पॉसिबल 490 आपका एक दिख सकता है। अब इसमें अगर हमको स्ट्रेटजी बनाना है तो हम क्या कर सकते हैं, 460 पे फ्यूचर अगर बाई करते हैं तो 460 का हम पुट बाई कर सकते हैं, तो ये एक स्ट्रेटजी हो सकता है। और उसके बाद आ, जैसे इसने ब्रेकआउट अभी नहीं दिया है, यस, तो 460 के ऊपर आपको मूवमेंट, तो 460 पे फ्यूचर आपका लॉन्ग, 460 का पुट बाई किए तो अब आप 490 आपको दिख रहा है, पैटर्न फेलियर लेवल यानी 450 है, तो रिस्क आपका 10 रुपीज का है। यहाँ पे स्टॉप लॉस, स्टॉप आउट अगर हुआ तो आप फ्यूचर से एग्जिट, पोजीशन यानी पुट से भी आप एग्जिट हो सकते। तो इस तरह से आप स्ट्रेटजी बना सकते हो। तो आईटीसी पे आप नजर रखिए, जो कि आप कोटेक बैंक यहाँ पे रिस्क रिवार्ड पर, एलएनटी, एलएनटी एक और कैंडिडेट हुआ। तो अभी तक अगर हम देखें तो ग्रासिम एक कैंडिडेट हुआ, आईटीसी हुआ, एलएनटी हुआ, ये इस पे आपको नजर रखना चाहिए। इंफोसिस है लेकिन आ, आ, थोड़ा अगर मोमेंटम अगर आता है तो एलटीआईएम में ऑलरेडी Bullish मोमेंटम, और एलटीआईएम तो हमने यहां कवर किया था कि अब ये कैंडिडेट अब निकला है। आप आ, जब जिस दिन हमने कवर किया था कि आईटी सेक्टर अब यहां से आउट परफॉर्म करेगा, और जिस दिन से हमने बोला एलटीआईएम वहां से 6134 का ये ऑलरेडी अचीव हुआ। अभी भी ये काउंट जो है अगर हम मल्टीपल काउंट लगा दे तो 6800 का काउंट अभी भी ओपन है। हम और जाते हैं और एक एक स्टॉक, नेस्ले, एनटीपीसी में ट्रायंगल फॉर्मेशन हुआ है और उसके बाद अगर ब्रेकआउट होता है तो ये कैंडिडेट होगा, और ब्रेकआउट का लेवल यानी 280, 310 के ऊपर अगर जाता है तो ये एक कैंडिडेट हो सकता है अपसाइड के लिए। ओएनजीसी नेक्स्ट फॉलो थ्रू, हर एक फॉलो थ्रू पे आपको बाई करना है, बिकॉज यहाँ पे bearish 45 degree trend line breakout हुआ है और नेक्स्ट डबल टॉप बाई आपके लिए अपॉर्चुनिटी रहेगा। आ, उसके बाद पावर ग्रिड का रिलायंस इंडस्ट्री, ये एक इंटरेस्टिंग दिख रहा है जहां पे ये ब्रेकआउट हुआ है और उसके बाद ये कंटिन्यूशन फॉलो थ्रू यानी कंटिन्यू ये ट्रेड ऊपर के साइड ये जा रहा है। आ, तो ये इस पे आप नजर रखिए। उसके बाद एसबीआई, एसबीआई यानी पीएसयू बैंक अगर चलता है तो एसबीआई पॉसिबल अब ये रैली आपको दे सकता है।
बिकॉज यहाँ पे Bullish एबीसी भी फॉर्मेशन हुआ है और इस कॉलम से यानी 766 का भी काउंट ये एक आपका ओपन हो सकता है। आ, उसके बाद सन फार्मा है, यानी अगर फार्मा चलता है तो सन फार्मा पे नजर है। टाटा कंज्यूमर, टाटा कंज्यूमर जो आपको ये चार्ट दिखा, यहाँ पे रिस्क रिवार्ड अफोर्डेबल नहीं है। क्यों? बिकॉज कॉलम ऑफ एक्स लंबा है। अगर आप इधर एंटर करते हो तो आपको ये तो अलग ये हो सकता है कि मिड वे मिड कॉलम का आप कर दो, बिकॉज आपको नहीं मालूम कि ये कॉलम कंटिन्यू है, तो ये अलग, या तो वेट करो फॉर नेक्स्ट फॉलो थ्रू। तो सबका एक प्रोज कॉन होता है। आ, उसके बाद टाटा स्टील में अभी कुछ खास नहीं दिखा मुझे। यस, टाइटन यहाँ पे दिख रहा है। टाइटन अगर फॉलो थ्रू यानी रिट्रेसमेंट होता है वहां पे आप ले सकते हो। ये जो पैटर्न यानी थर्टी एट हंड्रेड और फोर्टी वन हंड्रेड का ये आपका काउंट ओपन है। अल्ट्राटेक सीमेंट यूपीएल नहीं है। Bullish, हम Bullish का केवल विप्रो में ऑलरेडी हमने एक डिस्कस किया था। तो इस तरह से ये NIFTY 50 में जो आ, कुछ स्टॉक जो हमने डिस्कस किए, आ, जो एल एन टी हुआ, आईटीसी हुआ, एसबीआई हुआ, उसके बाद इंफोसिस हुआ, ये सब पे आप नजर रख सकते हो। इवन मिड कैप यानी जो आईटी है उधर भी आपको दिख रहा है, लेकिन NIFTY 50 में इतना स्टॉक है, कहीं कहीं पे रिस्क रिवार्ड फेवरेबल नहीं है। सो आपको ओवरऑल आपको NIFTY 50 में अगर कौन सा स्टॉक चलेगा, जैसे रिलायंस था, रिलायंस पे आपको नजर रखना है, तो ये सब डिटेल में आपको एक डिस्कशन हुआ, चार्ट एक एक एनालाइज किया। सो इस तरह हम कब कुछ कुछ पार्ट पे हम लोग डिस्कशन, कोई एक छोटा ग्रुप पकड़ के हम लोग डिस्कशन करेंगे कौन सा पैटर्न है और क्या होना चाहिए। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज अपने दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट जरूर कीजिए। और हाँ, इस वीडियो का कौन सा पार्ट आपको सबसे अच्छा लगा जरूर आप। Thank you so much.